इस गाव के शिव मंदिर में 15 सालों से एक नाग कर रहा है महादेव की पुजा वीडियो देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे दोस्तो आज हम आपको एक ऐसे दिव्वी नाग के दर्शन कराने जा रहे हैं जो 15 सालों से लगतार कर रहा है महादेव की पुजा नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब के चैनल में लेकिन दोस्तो वीडियो को पूरा देखने से पहले एक बार सच्चे भाव के साथ कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश लखेगा दोस्तो मानेता है कि जो भी व्यक्ती इस नाग के दर्शन कर लेता है तो उसकी सभी मुरादे सभी इच्छाए पूरी हो जाती है मंदिर के पुजारियों का कहना है कि ये कोई साधारन नाग नहीं बलकि स्वैम महादेव का कालिया नाग है दरसल दोस्तो उत्तर प्रदेश के आगरा जिले के सलेमाबाद गाउं में एक प्राचीन शिव मंदिर है यहाँ पिछले 15 सालों से रोजाना नाग देवता आते हैं शिव जी को नमन करके कुछ देर उनके चड़नों में बिताते हैं और वापिस वहाँ से चले जाते हैं दोस्तो ये घटना पूरी तरीके से सच्ची है इस्थानी लोगों के अनुसार नाग देवता रोजाना शिव मंदिर में आकर करीब 5 घंटे रुखते हैं वो सुभा 10 बजे के आसपास आते हैं और फिर दोपहर 3 बजे तक चले जाते हैं इन 5 घंटों में वे शिवलिंग के पास ही बैठे रहते हैं दोस्तो लोगों का कहना है कि नाग देवता पिछले 15 सालों से यहाँ पर रोज आ रहे हैं लेकिन उन से किसी को डर नहीं लगता उन्होंने आज तक किसी को किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुचाया दोस्तो इस नाग देवता और शिवजी के मिलाब को देखने के लिए लोग बहुत दूर दूर से दर्शन करने के लिए आते हैं नाग के आने को लेकर लोगों के अंदर काफे जिग्यासा देखी गई है। पोराने कथाओं के अनुसार नाग शिव जी को अत्यन्त प्री होता है। भोले नाथ इसे हमेशा अपने गले में धारन करके रखते हैं। जब भी लोग शिव मंदिर में पूजा करने जाते हैं तो नाग देफता की पूजा भी वो लोग करते हैं। दोस्तो मंदिर में शिव लिंग के ओपर भी नाग देफता बने होते हैं। हम उमीद करते हैं कि आपको ये चमतकारी मंदिर की जानकारी पसंद आई होगी। दोस्तो यदि आपका कभी आगरा जिले में जाना हो तो आप इस मंदिर के दर्शन करने जा सकते हैं। आपकी किस्मत अच्छी हुई तो आप अपनी आखों से नाग देफता को शिवजी के दर्शन करते हुए देख सकते हैं। दोस्तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलें। जै महादेव।